तो गाइज़ ये रहा हमारा Galaxy S24 Ultra जो कि हमने दुबई से मंगवाया है और इसको मैं India में तकरीबन 20 दिन से ज़्यादा हो गए अभी यूज़ कर रहा हूँ। मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी दो वीडियोस पब्लिश किए हैं, एक थी एक छोटी सी unboxing और उसमें थोड़ी डिटेल्स बताई एंड नेक्स्ट वीडियो में मैंने बहुत सारे आपके क्वेश्चंस को आंसर भी किया था। अभी इस वीडियो में हम थोड़े और क्वेश्चंस को पिक करेंगे जो कि नए क्वेश्चंस होंगे, ना कि जो पिछली वीडियो में मैंने बताया है वो। तो इस वीडियो में हम उसके बारे में सब देखेंगे और तो और एक्सचेंज वैल्यू के ऊपर देखेंगे कि Amazon, Flipkart, Cashify में अगर आप ये दुबई यूनिट को सेल करना चाहो तो आज की डेट में आपको क्या प्राइस मिल रहा है। तो गाइज़ अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस के साथ आता रहता हूं और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना क्योंकि यार इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं और वीडियोस बनाऊं। गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आज के स्पॉन्सर के बारे में बात करना चाहता हूं। आज के हमारे स्पॉन्सर हैं Cold Fusion Zone dot com। जिसको मालूम नहीं है, Cold Fusion Zone dot com एक नया ब्रांड है जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ था जब मैं S23 Ultra की वीडियोस बना रहा था तब से। ये जो है इलेक्ट्रॉनिक्स में डील करते हैं और तो और इनके पास बहुत सारे बैक केसेस अवेलेबल रहते हैं एट एन अफोर्डेबल प्राइस। इनके जो केसेस हैं बहुत ही बढ़िया क्वालिटी के रहते हैं गाइस फॉर द प्राइस. यहाँ पर जो है तीन चार केसेस इन्होंने मुझे भेज के दिए एंड बाकी केसेस मैंने परचेज भी किए इनसे। एक्सप्रेस शिपिंग रहती है इनकी, within three four days delivery भी हो जाती है ऑल ओवर India. मुझे तो विद इन टू डेज मिल गया था पार्सल, विच इज़ अमेजिंग. और तो और मैं दूसरी चीज़ों के बारे में बात करूँ, इनके केसेस जो हैं अफोर्डेबल भी रहते हैं और हाई क्वालिटी भी रहते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर, definitely do check out Cold Fusion Zone dot com, link is in the description, वहाँ से आप परचेस कर सकते हो। तो चलो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ ये रहा हमारा फ़ोन और पिछली वीडियोस में मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए थे ऑलरेडी जो कि मैंने तीन दिन पहले पोस्ट की थी। और गाइज़ एक और बात मैं बता दूं, आपको सिर्फ अपना जो क्वेश्चन है पिंड कमेंट के रिप्लाई में ही देना है। अगर आप रैंडमली किसी भी वीडियो में जाके रिप्लाई कर दोगे तो मुझे इतने सारे कमेंट्स आते हैं कि मैं कैच नहीं कर पाऊंगा। So sorry if I didn't answer your question, लेकिन भाई जैसे मैंने आपको बताया है कमेंट सेक्शन में कि आपको अपना क्वेश्चन पिन कमेंट में ही डालना है। पहला क्वेश्चन हमें यहाँ पर आया है कि वीडियो इंग्लिश सब ओके इंग्लिश सबटाइटल में वीडियो डालो या फिर other state people. I think Hindi universal language होनी चाहिए भाई, क्योंकि India में हिंदी चलता है बहुत सारे पार्ट्स में, बट स्टिल अगर आपको कोई और लैंग्वेज में वीडियोस चाहिए I am happy to make. But problem क्या होती है ना भाई कि ये इतनी सारी लैंग्वेजेस में एक ही चैनल पे मैं वीडियो पोस्ट नहीं कर सकता। अभी मैंने हिंदी में रखा है तो I need to post it in Hindi. अभी मैं वहाँ पर इंग्लिश वीडियो या फिर कन्नड़ा वीडियो या कोई मैं नहीं डाल सकता। I need to keep it simple and straight. अभी आपको अगर ऐसी कोई स्पेसिफिक एक वीडियो चाहिए होगी तो मैं थोड़े दिन के बाद इंग्लिश में लेके आ जाऊंगा, क्योंकि इंग्लिश में I think like सभी लोग समझ पाएंगे जो कोई हिंदी नहीं समझता।
तो हाँ, अगर आप लोगों के लिए चाहिए तो मैं नेक्स्ट ट्राई करूँगा, बट अभी के लिए यार लेट्स स्टिक विथ हिंदी, क्योंकि सबटाइटल्स भी it's like not possible right now, but I will try best in future. Next question है India price of S twenty four ultra, India price of S twenty four ultra five twelve in Dubai. Five twelve G B I am not really sure, क्योंकि प्राइस बहुत फ्लक्चुएट होता है। मैंने पूछा नहीं है फाइव ट्वेल्व जी बी का, मैंने two fifty six G B का पूछा and two fifty six G B अभी भी सेम प्राइस में चल रहा है, three thousand one fifty, three thousand two hundred max to max, depending on store to store. Next question है can we exchange S twenty four ultra on Cashify, Amazon, Flipkart with decent price? Let's dive into this question, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं पहले आपको Amazon पर दिखाता हूँ। मैंने आईफोन 15 प्रो मैक्स पर जो है एक्सचेंज लगा के देखा, बहुत ही घटिया प्राइस मिल रही है भाई Amazon पर, क्योंकि यार क्या है, अगर आप जितनी ज़्यादा वैल्यू का फ़ोन देखोगे उतनी ज़्यादा आपको एक्सचेंज वैल्यू मिलती है। तो मैंने 15 प्रो मैक्स पर देख लिया, इसकी प्राइस अराउंड one lakh fifty one thousand nine hundred दिखा रहा है Amazon पर, और जैसे कि आप देख सकते हो just around forty thousand plus, which is not at all a great price. अभी फ्लिपकार्ट पे क्या सीन है, आईफोन जो है सारे आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहा है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो। तो मैंने Z Fold 5 के ऊपर एक्सचेंज का ट्राई किया, फ्लिपकार्ट पर एटलीस्ट ओके ओके प्राइस दिखा रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर, बट स्टिल अभी भी ये प्राइस भी इतनी वर्थ इट नहीं है गाइस जितना ये दिखा रहा है। Amazon तो बहुत ही बेकार प्राइस दिखा रहा था, फ्लिपकार्ट पे भी आपको यार उतना like best to best deal नहीं मिल रहा है। Sixty two thousand one hundred at least okay है, बिकॉज Amazon पे जितनी प्राइस दिखा रहा था फ्लिपकार्ट उससे बेटर प्राइस आपको दे रहा है। अभी हम Cashify की ओर बढ़ते हैं। Cashify में यहाँ पर पहले क्या था गाइस, पहले आपको एक ऑप्शन रहता था सैमसंग के जो S सीरीज फ़ोन्स हैं उनमें आपको पूछा जाता था कि आपने ये फ़ोन इंटरनेशनल से लिया है या India में लिया है। अभी मुझे वो ऑप्शन सिंपली नहीं मिला यहाँ पर, तो मैंने डायरेक्टली जो है जो भी ऑप्शन से सेलेक्ट किए, फ्लॉलेस कंडीशन सब कुछ डाल दिया, क्योंकि ये ब्रांड न्यू फ़ोन है। इसका बिल जो है अभी तक मुझे हार्ड कॉपी मिला नहीं है, तो मैंने नो करके डाल दिया वहाँ पर। पहले विद बिल भी डाला, विदाउट बिल भी डाला। खाली बिल में आपको इतना फ़र्क दिखा रहा है for the price, without bill ये अराउंड फिफ्टी थाउजेंड दिखा रहा था, बट अभी जब मैंने डाला कि हाँ बिल है भाई, तो ये आप देख सकते हो इसकी वैल्यू seventy seven thousand four twenty rupees दिखा रहा है। जो भी ऑनलाइन वेबसाइट में हमने कंपेयर किया इसमें Cashify सबसे बेस्ट वैल्यू दे रहा है। लेकिन यहाँ पर एक कैच होता है गाइस, Cashify वाले जब आपके घर पे आते हैं तो कुछ ना कुछ करके वो वैल्यू डाउन करते ही हैं। जितना भी आप अगर बॉक्स पीस उनको फ़ोन उठा के दे दो तब भी यार वो कुछ ना कुछ ऐसा बोलते हैं जो कि ह्यूमन आई में, लाइक नेकेड आई में हमें तो समझ में भी नहीं आएगा, दिखे दिखेगा भी नहीं। उतना कुछ इतना सा इतना सा जो है डॉट वगैरह कुछ भी अगर रहा तो उस पर भी वो हज़ार हज़ार रुपये कट कर देते हैं। ये फ़ोन में तो कुछ ऐसा है ही नहीं, कुछ भी नहीं दिख रहा है, ब्रांड न्यू फ़ोन है, तो डेफिनेटली शायद से नहीं करेंगे, बट इनका कोई भरोसा नहीं रहता है। तो ये भी यार इतनी अच्छी एक्सचेंज वैल्यू मैं नहीं बोलूँगा, क्योंकि S24 Ultra ये जो फ़ोन है India में इसकी वैल्यू ज़्यादा है compare to UAE and other places. हाँ, यूएई से सस्ता ख़रीदा है, बट India में इतना सस्ता कहीं पर भी नहीं मिल रहा है, इसीलिए जो है इन फ़ोन्स की वैल्यू India में अभी भी है। जैसे कि S23 Ultra के बारे में बात करूं, S23 Ultra अभी भी यार 65 टू 70,000, एक एक साल पुराना फ़ोन सेकेंड हैंड लोग बेच रहे हैं। OLX पे मैंने देखा, ऑफलाइन में देखा, 65,000 से नीचे नहीं है। हाँ, अगर बहुत यूज़ हुआ फ़ोन है, जैसे कि स्क्रैचेस वगैरह हैं, तो अराउंड 60,000 का मिल रहा है ऑफलाइन में। स्टिल मैं वर्थ इट नहीं बोलूँगा वो, क्योंकि यार बहुत सारे अच्छे अच्छे फ़ोन्स इतने प्राइस में मिल रहे हैं, तो स्क्रैच वाला क्यों ही लेना। तो ये ऐसी सिचुएशन है। अभी आप ये नहीं बोल सकते बायर को कि भाई Dubai में आपको 70,000 में S23 Ultra नया मिल रहा है, S24 Ultra मिल रहा है, तो ये तो कोई सेंस की बात ही नहीं हुई ना भाई। तो इसीलिए जो है आप उस वैल्यू को यहाँ पर मत कंपेयर करो, यहाँ पर इन फोन्स की वैल्यू ज़्यादा है कंपेयर टू Dubai. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, bro what about DigiLocker, is it working? DigiLocker S23 Ultra में मैंने चेक किया था, it is working absolutely fine. S24 Ultra में भी चलना चाहिए सही से, लेकिन मैंने अभी तक ट्राई आउट नहीं किया भाई। प्रॉबेबली नेक्स्ट वीडियो में या आपको कमेंट में रिप्लाई दे दूंगा इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रो यूपीआई चलेगा, जीपे एवरीथिंग? भाई ये तो बस मैं क्या ही बोलूँ भाई आपको, फ़ोन पे जीपे मैंने लास्ट वीडियो में बताया ही था, absolutely fine, no issues. PhonePe, GPay, UPI everything is working fine, ऐसा कोई इशू नहीं है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रो परचेज के टाइम मैं कैसे वेरीफाई करूं कि फ़ोन ऑथेंटिक है या फेक, प्लीज़ एक्सप्लेन, एंड कौन सी शॉप से परचेज करूं। तो इस क्वेश्चन का आंसर भाई मैं बता दूं आपको, आप रेप्यूटेड शॉप से ले सकते हो। Dubai में ऐसा थोड़ा बहुत स्कैम चलता है, लेकिन यार आपको जो है बॉक्स और फ़ोन जो है जहां पर से भी आप लो, उसी टाइम स्टोर में आपको ओपन करके चेक कर लेना है और ओपनिंग के टाइम पे पूरी अनबॉक्सिंग वीडियो बना लेना, वहां पर आपके लिए ये प्रूफ रहेगा। यूएई एक बहुत ही स्ट्रिक्ट कंट्री है ऐसे सब लॉस के लिए, तो आराम से आपको रेजोल्यूशन भी मिल जाएगा अगर आपके साथ कोई ऐसा स्कैम वगैरह होता है। बट 95% ऑफ द टाइम्स मैं बोलूँगा आपके साथ ऐसा कुछ नहीं होगा Dubai में। अभी मैं शॉप के बारे में क्यों नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि यार इससे मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं है। अभी मैं एक शॉप का नाम लूँगा पर्टिकुलर तो लोग बस वहाँ पर ही जाएंगे। अभी पिछली वीडियोस में S23 Ultra की वीडियोस में मैंने एक शॉप का नाम लिया एंड बहुत सारे लोग वहाँ पर जाके बहुत सारे फ़ोन्स को परचेज भी किए, because it's not at all worth it, क्योंकि भाई कोई भी आपको कुछ डिस्काउंट भी देने को रेडी नहीं है। मैंने उस शॉप से बोला कि मैं आपको प्रमोट करूँगा और आप जो है बस मेरे सब्सक्राइबर्स जो भी आएंगे उनको बस 50 दिरहम्स या 100 दिरहम्स डिस्काउंट कर सकते हो, तो साफ साफ मना कर दिया उन्होंने, कहा कि नहीं हो पाएगा। तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं है शॉप का नाम बता के, इसीलिए I just don't want to take any names. But आप किसी भी शॉप देरा Dubai या फिर बर Dubai में चेकआउट करके ले सकते हो। बहुत सारी फेमस शॉप्स हैं जहां पर 100 दिरहम्स से लाइक 150 दिरहम्स प्राइस ज़्यादा है, बट वहां से आप चेकआउट कर सकते हो। वैट रिफंड वाला बिल भी मिल जाएगा वहां से।
अभी नेक्स्ट मैं आगे बढ़ता हूँ, S twenty three ultra Indian लूँ कि S twenty four ultra Dubai. S twenty three ultra Indian जैसे कि मैंने आपको बताया सेकेंड हैंड अराउंड मिल रहा है। हाँ, अभी नया भी अराउंड नाइन्टी थाउजेंड का मिल रहा है S twenty three ultra. S twenty four ultra Dubai best है क्योंकि भाई प्राइसिंग बहुत डिफरेंस है। अभी भी आप India में S twenty three ultra ninety thousand का लगभग बिक रहा था Amazon पर लास्ट मैंने जब चेक किया था, तो ऑफलाइन में भी around ninety two ninety five thousand का मिल रहा है एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा, जैसे कि मैंने देखा ब्रांड न्यू यूनिट। तो आपको S twenty four ultra Dubai में brand new seventy two to seventy three thousand मिल रहा है। It's worth it क्योंकि ये लेटेस्ट फ़ोन है। तो और इसमें जो है गाइस थोड़ा डिफरेंस है कैमरा में, कैमरा इसका इम्प्रूव है when compare to S twenty three ultra. अभी इसका जो जूम है एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा से बेटर है। डिस्प्ले भी अभी सेम हो गया है। डिस्प्ले में थोड़ा सा कलर प्रॉब्लम था पहले पहले जब ये इनिशियली आया था, अभी सॉफ्टवेयर अपडेट के जरिए सैमसंग ने इसको फिक्स कर दिया है। डिस्प्ले भी बहुत ही ज़बरदस्त है, सो डेफिनेटली लेटेस्ट मिल रहा है तो मैं तो सजेस्ट करूंगा कि लेटेस्ट के साथ ही जाओ। सर्विस सेंटर विजिट करो और क्या यहाँ आकर इंश्योरेंस ले सकते हैं। सर्विस सेंटर मैंने विजिट नहीं किया भाई क्योंकि मुझे टाइम नहीं है और इंश्योरेंस के बारे में मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने तो पर्सनली लिया नहीं है। अगर किसी को मालूम है तो कमेंट सेक्शन में इस भाई को रिप्लाई कर देना। What is the issue with buying international version of S twenty four ultra? Is it just Jio five G issue और something else? Also is call recording Samsung Pay U P I warranty available? I have answered this question in past videos, तो मैं बस बोलूँगा इंटरनेशनल वर्जन क्यों नहीं लेना। इंटरनेशनल वर्जन में आपको एक तो सॉफ्टवेयर अपडेट्स में प्रॉब्लम आती है, सेकेंड आपको जियो फाइव जी नहीं चलेगा। ये दो मेजर इश्यूज हैं। और इंटरनेशनल वर्जन में आपको क्या है, यूएई की भी वारंटी नहीं मिलेगी। अगर आप यूएई में इंटरनेशनल वर्जन ले रहे हो तो आपको वारंटी वहाँ की भी नहीं मिलेगी। अगर आप यूएस वर्जन ले रहे हो या यूरोप वाला ले रहे हो तो रीजन स्पेसिफिक वारंटी आती है सैमसंग की, ना कि वर्ल्ड वाइड वारंटी जैसे कि एप्पल देता है। तो सिंपल सा आंसर है, इंटरनेशनल वर्जन को अवॉइड कर लो, यूएई का वर्जन लो, सब चीज़ लाइक बेस्ट चलेगी। और यूपीआई सैमसंग वॉलेट के बारे में मैंने पिछली वीडियो में बताया है भाई, कॉल रिकॉर्डिंग मैंने एन नंबर ऑफ टाइम्स पाँच पाँच मिनट बात की है इसके बारे में, तो मैं फिर से इसका आंसर नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। Next question, which is the best international version और यूएई वर्जन? मैंने इसका आंसर भी आपको अभी दिया पिछले क्वेश्चन में, UAE version is best when compare to international version. SIM card लगा के यूज़ किया, मैंने सिम कार्ड लगा के कुछ भी यूज़ नहीं किया भाई, Dubai में डायरेक्ट लेके आ गया हूँ and all the SIM cards are working fine. ये जो है सिम कार्ड लॉक का सीन अभी ख़त्म हो गया है सैमसंग फ़ोन्स में, तो आप आराम से ले आ सकते हो। I am buying S twenty four ultra from Dubai, so I face some issues in India not, please tell. You can watch my videos brother, क्योंकि मैं इसी के बारे में तो वीडियोस बना रहा हूँ कि क्या इशू है और क्या नहीं है और क्यों मैंने परचेज़ किया और आपको क्यों परचेज़ करना चाहिए, सब मैं इसी वजह से तो वीडियोस बना रहा हूँ। वीडियो को पूरा देखो, ध्यान से देखो, समझ में आ जाएगा। इंडियन यूनिट और यूएई यूनिट का जियो स्पीड टेस्ट, कोई फ़र्क ही नहीं है मेरे भाई। इंडियन यूनिट में भी आपको जियो उतना ही फास्ट चलेगा और यूएई वर्जन में भी आपको उतना ही फास्ट चलेगा। Will S twenty four ultra twelve G B five twelve G B T D R A version work in India? I really don't have any idea about five twelve G B.
वर्क करना चाहिए क्योंकि फ़ोन तो सेम ही है, बस स्टोरेज 512 है, बट मेरे पास 512 जीबी यूनिट नहीं है। टी डी आर ए जब तक है आपके पास तो टी डी आर ए सब सेम ही होते हैं सैमसंग फ़ोन्स, तो टी डी आर ए आपको आराम से चलेगा India में। That's what I can say. Next question, I am planning to buy S24 Ultra from Dubai, but my flight is from Abu Dhabi to India. Can I get VAT refund on Abu Dhabi airport shop from buying? So guys, मैं आपको अबू धाबी के बारे में कुछ भी नहीं बता सकता क्योंकि मैं आज तक अबू धाबी गया नहीं हूँ। किसी को अगर मालूम है तो बता दो, यहाँ पर इन भाई को रिप्लाई कर देना, पिन कमेंट में है। और अबू धाबी में मुझे कोई भी शॉप मालूम नहीं है जहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि मैंने आज तक अबू धाबी से परचेज़ नहीं किया। मैंने जो भी है Dubai से ही किया, तो रिलेटेड टू Dubai ही मुझे मालूम है। और जो चीज़ का मुझे आइडिया नहीं है मैं उसके बारे में बात नहीं कर सकता। I am really sorry about that. Are Dubai units and Kuwait units same? So the answer is no, because Kuwait एक अलग कंट्री है, Dubai एक अलग जो है यूएई में है, UAE is a different country. तो यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ अलग हैं, दोनों कंट्रीज़ के लॉ अलग हैं और दोनों कंट्रीज़ के जो बैंड्स रहते हैं 5G के लिए और फ़ोन का जो थोड़ा हार्डवेयर रहता है जो सिम कार्ड से रिलेटेड है वो डिफरेंट रहता है। तो कुवैत के बारे में मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने आज तक कुवैत से कोई फ़ोन परचेज़ नहीं किया, ना तो मेरे कोई दोस्त ने परचेज़ किया, ना मेरे रिश्तेदारों के पास कोई है। तो I just cannot answer regarding Kuwait unit. Dubai unit के बारे में मैं सारी वीडियोस बना रहा हूँ। तो ये क्वेश्चंस गाइज, ऐसे क्वेश्चंस मैं बोलूँगा कि आप अवॉइड करो, क्योंकि भाई जो फ़ोन मेरे पास है ही नहीं उसके बारे में मैं कुछ भी नहीं बता सकता। अभी भाई इस वीडियो में भी मैं कमेंट डालूंगा, पिन कमेंट, वहाँ पर आप अपने बचे बुझे जो क्वेश्चंस हैं वहाँ पर आप डाल देना। कोई रिपीटेड क्वेश्चन है तो मैं स्किप कर दूंगा, पहले बता रहा हूँ मैं, क्योंकि भाई जस्ट लाइक वीडियो पर्पस के लिए, क्योंकि लंबी वीडियोस जो हैं चलती नहीं हैं, वॉच टाइम आता नहीं है, और तो और लोग क्लिक भी नहीं करते हैं, क्योंकि वीडियो अगर 15 मिनट से ऊपर हो गई तो कोई देखना पसंद नहीं करता है उतना। जो बंदा देखना चाहता है उसको भी यार 15 मिनट लंबी है तो वो नहीं देखते हैं, इसीलिए I have to skip certain questions जो कि रिपीटेड हैं। आप पुरानी वीडियोस देख सकते हो। तो गाइज ये थी एक छोटी सी video answering your questions on the S24 Ultra Dubai unit. अगर आपको कोई और डाउट्स हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, पिन्ड कमेंट में ही अपना क्वेश्चन पूछना, क्योंकि मैं वहां से इजीली पिक कर सकता हूं, ना कि रैंडमली कहीं पर भी वीडियो में क्वेश्चन आप पूछ लो कमेंट में, ऐसा नहीं होगा अनफॉर्चुनेटली। तो गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना जो कि S24 Ultra लेने की सोच रहा है। तो गाइज मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।